Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. तो भाई क्या हाल है जी, मौज मस्ती चल रही है कि नहीं? मौज मस्ती के साथ ही हम पढ़ते हैं इस चैनल पे, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है gopal and the hilsa fish। एक तो मैं बताऊं यार, ये महा इजी लल्लू पल्लू चैप्टर है, कॉमिक बुक वाला। स्टिल अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो that means अगर तुम्हारा आसपास पेपर है, I know, मैं ये बात जानता हूँ, सो don't worry, आपको जो चाहिए वो इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ईजीएस्ट फॉर्म में आपको मैं इस चैप्टर की समरी बताने वाला हूँ। पाँच मिनट तो बहुत ज़्यादा बोल दिए, दो ढाई मिनट के अंदर खत्म कर देंगे और आपका चैप्टर हो जाएगा चुटकियों में तैयार। तो without wasting time let's start the chapter. Chapter comic book है ये तो हम जानते ही हैं। तो बात है उस सीजन की जब था हिल्सा फिश। हिल्सा एक फिश का नाम है। वो सीजन चल रहा था उसका, हर तरफ बातें हो रही थी सिर्फ हिल्सा फिश की। हर सब लोग किसकी बात करते थे, बस उसी फिश की। रॉयल कोर्ट में भी कोर्टियर्स जो थे सिर्फ एक ही चीज़ की बात कर रहे थे, वो थी हिल्सा फिश। अब जो इस बात पे किंग को आ गया गुस्सा, उसने क्या करा, Gopal, किंग का एक बहुत ही खास बंदा था Gopal नाम का, जो कि इंटेलिजेंट कोर्टियर था, ठीक है। Even he could not stop anyone from talking about Hilsa fish just for five minutes. Gopal accepted the challenge willingly. अब किंग ने उसको क्या चैलेंज करा कि तुम पाँच मिनट के लिए भी लोगों को हिल्सा फिश के बारे में बात करने से नहीं रोक सकते। Gopal ने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया, क्यों नहीं रोक, अरे मैं करके दिखाता हूँ। Gopal घर गया, he half shaved his face and smeared himself with ash. उसने क्या करा, अपना आधा मुंह शेव करा और क्या करा, अपने आप पे ऐश लगा ली मुंह पे, फटे कपड़े पहने, अपनी वाइफ से बोला, ही his wife, उसकी वाइफ ने उसको बोला करे ऐसे बाहर मत जाओ, इतनी बेइज्जती हो जाएगी। पर Gopal जो था वो हिल्सा फिश खरीदने चला गया। उसने क्या करा, he bought one and started for the palace. उसने एक हिल्सा फिश खरीदी और महल की तरफ चल दिया। A child said that he was a joker, some said that he was a mad man, while some declared him a saint. अब कोई उसको कुछ बोल रहा, कोई जोकर बोल रहा, कोई पागल बोल रहा, कोई बोल रहा अरे नहीं ये तो संत महात्मा है। और जब वो कोर्ट पहुंचा तो उसको अंदर ही नहीं घुसने दे रहे थे, क्योंकि उसको पहचाने नहीं था, ऐसे गंदे कपड़ों में कौन राजा से मिलने देगा। तो वो क्या करने लगा, नाचने लगा और पागलों की तरह चिल्लाने लगा। जब किंग ने उसकी आवाज़ सुनी, किंग ने बोला कि अरे कौन है, अंदर लाओ। किंग उसको पहचान गया। ही आस्क्ड हिम कि उसने अरे भाई ऐसे कपड़े क्यों पहन रखे हैं, इतनी क्या बेइज्जती करा रहे हो। Gopal क्या बोला कि ये जो है ना, ये बड़ा स्ट्रेंज आपको लग रहा है, but no one seem to be interested in hilsa fish. But अगर आप ध्यान से देखो, इस समय मेरे हाथ में हिल्सा फिश है और कोई उसमें इंटरेस्टेड नहीं है। सब इसमें इंटरेस्टेड हैं कि मैंने ऐसे कपड़े क्यों पहने हैं। मार्केट से लेके कोर्ट तक मैं आया और किसी ने हिल्सा फिश के बारे में बात भी नहीं करी। और ये सुन के किंग जो थे वो हंसते हंसते रुक नहीं पाए और एकदम उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट करा Gopal को ऐसी चीज़ कर दिखाने के लिए जो उन्होंने सोचा भी नहीं था। तो ये लो जी, दो मिनट भी नहीं लगे और आपको मैंने पूरी कहानी सट से सुना दी। फटाफट वर्ड मीनिंग भी देख लेते हैं सो that आप इन्हें अपने आंसर्स में यूज करो और अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर पर कर पाओ।
डाउन कास्ट का मतलब क्या होता है? नीचे देखना। फिश मॉन्गर, एक वो इंसान जो मछलियां बेचता है। रिडिकुलस, समथिंग किसी चीज़ पर हंसा जा सके। कोर्टियर जो राज दरबारी होते हैं। रैग यानी कि एक पुराना कपड़ा। तो बताओ फटाफट आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये समरी कैसी लगी, कमेंट करके मुझे जोरदार तरीके से। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी मजेदार धमाकेदार मस्त तरीके से मौज मस्ती स्टाइल पढ़ाई की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।